सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. आज फिर हिमाचल दौरे पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ रहेंगे। सीएम योगी दूसरी बार हिमाचल की जनता को संबोधित करेंगे। बता दें कि हिमाचल में सीएम योगी लगातार चुनावी हुंकार भर रहे हैं। आज कांगड़ा और बिलासपुर विधानसभा क्षेत्र में योगी आदित्यनाथ की जनसभा होगी। इससे पहले दो नवंबर को भी सीएम ने जनसभा को संबोधित किया था। बता दें, इससे पहले दो नवंबर को भी सीएम योगी ने हिमाचल में जनसभा को संबोधित किया था। आज भी हिमाचल दौरे पर रहेंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। लगातार चुनावी जनसभा कर रहे हैं हिमाचल में। बता दें, कई जनसभा को आज सीएम योगी आदित्यनाथ संबोधित करेंगे, चुनावी हुंकार भरेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ। हिमाचल दौरे पर हैं। बता दें, इससे पहले भी हिमाचल दौरे पर सीएम योगी ने जनसभा को संबोधित किया था। लगातार चुनावों को देखते हुए सीएम योगी एक्टिव मोड पर नजर आ रहे हैं। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता विभांशु हमसे जुड़ेंगे। विभांशु, आज फिर हिमाचल दौरे पर सीएम योगी, क्या कुछ कार्यक्रम है वहां पर सीएम योगी के?
जी मयूरी, आपको बता दें कि भाजपा के फायर ब्रांड नेता योगी आदित्यनाथ और साथ ही साथ सूबे के उप मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज दूसरी दफा हिमाचल के दौरे पे हैं। मयूरी, आपको बताएं कि हिमाचल प्रदेश के अंदर में विधानसभा चुनाव हो रहे हैं और साथ ही साथ कहीं ना कहीं देखा जाए तो भारतीय जनता पार्टी जहां भी चुनाव हो रहा है वहां यह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का एक सदुपयोग कर रही है, क्योंकि देखा नहीं जा रहा है कि योगी आदित्यनाथ जहां भी जा रहे हैं वहां भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में लोग खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं।
जी
साथ ही साथ अगर बात की जाए तो बीते दिनों की अगर पिछले कई सालों की दफा देखें तो योगी आदित्यनाथ को स्टार प्रचारक की सूची में रखा जाता है, चाहे वो कहीं का विधानसभा चुनाव हो, चाहे बात की जाए हैदराबाद का निकाय चुनाव हो। अब सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हिमाचल पहुंचेंगे और हिमाचल पहुंचे हुए हैं, जहां वो आपको बताएं कि दो जनसभाओं को संबोधित करेंगे।
जी
बात की जाए तो कांगड़ा और दूसरा बिलासपुर विधानसभा में आज संबोधित करेंगे जनता को।
जी
साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रति लोगों को वोट देने के लिए और अपना विश्वास जताने के लिए आग्रह करेंगे।
जी
मयूरी, आपको बताएं कि कहीं ना कहीं देखा जाए तो सूबे के मुख्यमंत्री जब दो नवंबर को हिमाचल प्रदेश के दौरे पे थे तो वहां उन्होंने जनसभा को संबोधित करते हुए युवाओं से कहा था कि आप डबल इंजन की सरकार बनाइए, जैसे हमने उत्तर प्रदेश में माफिया राज और तमाम जो गुंडा थे उनका सफाया किया है, वैसे ही हिमाचल प्रदेश में अगर सरकार बनती है डबल इंजन की तो हम ऐसा हिमाचल पे भी करेंगे और हिमाचल का विकास करेंगे।
जी
अब उन्होंने साफ तौर से पिछले बीते दिनों कांग्रेस पे हमला करते हुए कहा कि ये कांग्रेस राज में संभव नहीं है। आपको बताएं कि कहीं ना कहीं देखा जाए तो हिमाचल चुनाव के साथ साथ योगी आदित्यनाथ अब अपने भारतवर्ष में अब हर एक जगहों पर उनकी मांग होने लगी है, उनके कामों को लोग सराहते हुए नजर आ रहे हैं और अब वो हिमाचल के दौरे में हैं।
जी जी
आपको बताएं कि उन्होंने साफ तौर से यूपी मॉडल को हिमाचल प्रदेश के अंदर में पेश करते हुए उन्होंने कहा कि अगर हिमाचल के अंदर में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाती है तो डबल इंजन की सरकार होगी और इसमें हिमाचल प्रदेश की जो विकास की रफ्तार है उसमें भी तेजी आएगी। अब देखने वाली बात यह होगी कि हिमाचल चुनाव के विधानसभा चुनाव के नतीजे में क्या बदलाव आता है और योगी आदित्यनाथ और तमाम जो स्टार प्रचारक है वो जाकर भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में जो वोट मांगते हुए नजर आ रहे हैं, उनका जो ये प्रक्रिया क्रिया है वो कितना संपन्न होता है और कितना समर्थन भारतीय जनता पार्टी को मिलता है, ये विधानसभा चुनाव के नतीजों के बाद साफ होगा।
जी जी
जी मयूर।
जी विवांशु, कहीं ना कहीं सीएम योगी बीजेपी के स्टार प्रचारक हैं और एक हिंदुत्व का बड़ा चेहरा भी है, तो क्या लगता है हिमाचल में हिंदुत्व का दबा दब दबदबा देखने को मिलेगा?
जी बिल्कुल, अगर बात की जाए तो योगी आदित्यनाथ अपने जोशीले भाषणों के लिए जाने जाते हैं। अगर बात की जाए तो उनके भाषणों से कहीं ना कहीं अगर देखें तो उन, उनका वो हिमाचल प्रदेश में हो चाहे वो कहीं भी चुनाव प्रचार में जाते हैं तो देखने वाली बात ये होती है कि अलग प्रदेशों में भी योगी आदित्यनाथ का एक अलग क्रेज है और उन्हें सुनने के लिए भारी संख्या में संख्या में जो पार्टी के कार्यकर्ता हैं, स्थानीय लोग हैं, वो पहुंचते हैं। और बात की जाए तो बीते दो नवंबर को आपने देखा कि हजारों की संख्या में कार्यकर्ता, पदाधिकारी और जनता योगी आदित्यनाथ के जोशीले भाषण को सुनने आई थी, जिन्होंने जिसमें उन्होंने यूपी मॉडल को पेश किया था और इस बात को कहा था कि प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में जो केंद्र में सरकार चल रही है, अगर अगर हिमाचल प्रदेश के अंदर में भाजपा की सरकार फिर बनती है तो कहीं ना कहीं जो विकास की रफ्तार है उसमें तेजी आएगी। और उनका साफ तौर से इशारा है कि जो डबल इंजन की सरकार है उसमें विकास की रफ्तार तेज हो जाती है, क्योंकि उनका कहना है कि केंद्र में और साथ ही साथ राज्य में अगर सरकार रहती है तो बेहतर समन्वय बनता है और बेहतर तरीके से प्रदेश का विकास हो पाता है।
जी
अब देखने वाली बात ये होगी कि आज के जनसभा जो दो जगहों पर आज योगी आदित्यनाथ अगर बात की जाए तो कांगड़ा, उसके बाद बिलासपुर विधानसभा में अपने जनसभा को संबोधित करेंगे। उसमें वो हिमाचल प्रदेश की किन बातों को कहते हैं।
जी
वहीं अगर बात की जाए तो अगर बात करें तो योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट करके जानकारी दी कि भगवती माँ ज्वाला देवी की कृपा भूमि पर महायोगी गोरखनाथ की तपो स्थली हिमाचल प्रदेश की पावन धरा पर उन्होंने कहीं ना कहीं कहा है कि जो उनके गुरु हैं उनका तपोभूमि है और साथ ही साथ माँ भगवती ज्वाला देवी के इस तपोभूमि पर आकर वो बहुत खुश रहते हैं और तमाम वो माँ ज्वाला के आशीर्वाद को चाहते हैं। और साथ ही साथ आपको बताएं कि अब देखने वाली बात ये होगी कि अगर बात करें तो बिलासपुर और साथ ही साथ कांगड़ा में इस जनसभा में कितने लोग आते हैं और लोग कहीं ना कहीं देखा जाए तो योगी आदित्यनाथ का एक इमेज है कि लोगों की संख्या भारी होती है जहां वो जाते हैं। अब देखने वाली बात यह होती है कि आज के संबोधन में योगी आदित्यनाथ किसको वहां टारगेट करते हैं और सरकार के पक्ष में, सरकार के समर्थ के प्रति समर्थन मांगने के लिए, यानी कि हिमाचल प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के लिए किस तरह से वो समर्थन मांगते हैं, अपने भाषण में वो क्या बोलते हैं।
जी जी
अब वो देखने वाली बात यह भी होगी कि नतीजों के बाद जो तमाम स्टार प्रचारकों को उतारा गया हिमाचल प्रदेश के अंदर में, उसका क्या इम्पैक्ट नजर आता है, वो नतीजों के बाद साफ होगा।
जी जी विवांशु, जैसे आपने अभी कहा कि हिमाचल में वो यूपी मॉडल को रखेंगे, तो जैसे ही वो यूपी में काम कर रहे हैं, फिर चाहे वो अपराध को लेकर हो, गुंडा राज को लेकर हो, और जिस हिसाब से उनकी छवि बनी हुई है बुलडोजर बाबा के नाम से, तो क्या इसका भी कुछ फायदा हिमाचल में देखने को मिलेगा?
जी जी मैं भी आपको बता दें कि अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश में योगी सरकार टू पॉइंट जीरो चल रहा है और उसमें कहीं ना कहीं माफियाओं पर कार्रवाई और साथ ही साथ जो जो माफिया थे, भू माफिया थे, उन पर कार्रवाई के लिए जाना जाता है, जिसकी वजह से उन्हें बुलडोजर बाबा के भी तौर पर एक अलग पहचान मिली है।
जी जी
तो आपको बताएं कि कहीं ना कहीं वो अब अलग राज्यों में जाते हैं, वहां वो यूपी मॉडल को पेश करते हैं और उनका साफ तौर पे कहना होता है कि माफियाओं का सफाया उत्तर प्रदेश से हो चुका है। साथ ही साथ जो भी गलत तरीके से धन अर्जित किया था या सरकारी संपत्तियों पर कब्जा जमा कर सालों से बैठा था, उस पर हमने कार्रवाई की। तो देखने वाली बात यह होगी कि उनकी सभा में जहां वो बीते दिनों दो नवंबर को माफिया और उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर तमाम दावे वादे किए और उन्होंने कहा कि डबल इंजन की सरकार बनते ही जो प्रदेश की विकास होती है उसकी रफ्तार तेज हो जाती है।
जी
आज के वो संबोधन में क्या कहते हैं और मयूरी अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं जो बुलडोजर बाबा की छवि है वो प्रदेश से भी बाहर अब जा पहुंची है। जी।
जी धन्यवाद विवांशु तमाम जानकारियों के लिए।
इन दिनों फरीदाबाद में और उसके आसपास की हवा बेहद जहरीली हो चुकी है। फरीदाबाद में अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो आज फरीदाबाद का एक्यूआई लेवल पाँच सौ पचास है, जो खतरे के निशान को पार गया कर गया है। जहरीली हवा की वजह से कई प्रकार की बीमारियों का खतरा पैदा हो गया है। बिगड़ते एक्यूआई को देखते हुए बच्चों के स्पेशलिस्ट डॉक्टर विकास गोयल ने बात की गई तो उन्होंने बताया कि फरीदाबाद में एक्यूआई लेवल की स्थिति बिगड़ रही है। साथ ही सिविल अस्पताल बादशाह खान में बीमार हो रहे बच्चों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। इसके अलावा शहर के आम लोगों का भी कहना है कि एयर क्वालिटी खराब होने की वजह से सांस लेने में काफी मुश्किल हो रही है।
स्मोक की वजह से बेसिकली बच्चों में ज़्यादातर जो परेशानी आ रही है वो सांस से रिलेटेड जो बीमारियां हैं उनकी आ रही है। खांसी, जुकाम होना, नाक बहना, नाक की एलर्जी होना और किसी किसी को सांस लेने में दिक्कत होना और उसके साथ किसी किसी को वॉमिटिंग भी हो जाती है।
तो परेशानी हो रही है।
बहुत परेशानी हो रही है बड़े बुजुर्गों को सांस लेने में, आँखों में जलन हो रही है, खांसी आ रही है लोगों को। मौसम वैसे भी जो है सर्दी जुकाम का चल रहा है, इससे कफ जमा हो रहा है। बच्चों को स्कूल छोड़ने जाते हैं, मास्क लगा के आते हैं तो सांस नहीं ले सकते, हाँ निकालते हैं तो धुआं धुआं ही ले रहे हैं। हर तरफ जो है कहीं कुछ जल रहा है कूड़ा तो कहीं चिमनी के धुएँ निकल रहे हैं। तमाम परेशानियां हैं, इस पर सरकार को जल्दी से जल्दी ध्यान देना चाहिए और रोक लगानी चाहिए।
विकास जी, फरीदाबाद में लगातार पॉल्यूशन की मात्रा बढ़ रही है, क्या दिक्कतें आम लोगों के लिए आ रही है, क्या कहेंगे?
भाई पोल्यूशन की मात्रा तो फरीदाबाद में दिन पे दिन बढ़ती जा रही है, ये तो हमें भी दिख रहा है।
जी।
सुबह सुबह जब हम स्कूल जाते हैं बच्चों को छोड़ने तो बहुत धुंध छाती है। ये सब कारण बड़ी बड़ी कंपनियों की बड़ी बड़ी कंपनियों की चिमनी से है और ये जो पराली वराली जल रही है उससे भी पोल्यूशन ज़्यादा हो गया है। पर लेकिन हम कंपनियों को ज़्यादा देंगे क्योंकि वो अपने सरकार जो उन्होंने लेवल दे रखा है सरकार ने उनको, वो अपने लेवल से ज़्यादा ही पोल्यूशन क्रिएट कर रही हैं।
फरीदाबाद का एक्यूआई लेवल पाँच सौ पचास है, जो खतरे के निशान को पार कर चुका है। फरीदाबाद में एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो काफी खराब स्थिति में है। लगातार प्रदूषण का खतरा बढ़ता जा रहा है। एक्यूआई खतरे के निशान को पार कर गया है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता मनोज हमसे जुड़ेंगे। मनोज, फरीदाबाद में प्रदूषण का खतरा लगातार बढ़ता जा रहा है। एक्यूआई लेवल पाँच सौ पचास पार कर गया है, जो खतरे निशान खतरे के निशान को पार कर गया है।
मयूरी, बता दें फरीदाबाद की अगर बात की जाए तो पॉल्यूशन की जो मात्रा है वो कहीं ना कहीं लगातार बढ़ रही है, जिसके जिसको लेकर कहीं ना कहीं अधिकारी को भी अब अधिकारी भी जो जो आदेश दे रहे हैं कि लगातार पॉल्यूशन को रोकने के लिए पानी का छिड़काव किया जाए। पर लगातार अगर बात की जाए तो फरीदाबाद के सरूरपुर इलाके में इंडस्ट्री एरिया है, कहीं ना कहीं भारी मात्रा में वहाँ पर औद्योगिक औद्योगिक इंडस्ट्री है, चिमनिया कंपनी की चल रही है, जिसके लेकर अब भी पॉल्यूशन कहीं ना कहीं लगातार बढ़ रहा है, जिससे कि आम लोगों को भी खांसी, सांस और दमे जैसी जो बीमारियां हैं वो कहीं ना कहीं हो रही हैं, जिसको लेकर आम लोग भी काफी परेशान हैं। और सरकार की तरफ से भी लोगों को हिदायत दी जा रही है कि किसी प्रकार से कूड़ा में आग ना लगाए, जिससे कि पॉल्यूशन फैले। पर कहीं ना कहीं जो अधिक जो लोग हैं वो मानने के लिए नहीं है, क्योंकि लोगों को भी जागरूक होना पड़ेगा। अगर बात की जाए किसानों की तो किसानों को भी जागरूक अधिकारियों की तरफ से किया जा रहा है कि वो अपने खेतों में पराली ना जलाएं, पर अभी कुछ किसान हैं जिन्होंने पराली जलाई है और दीपावली भी अभी नजदीक गई है, जिसको लेकर अगर बात की जाए तो पटाखे सरकार ने आई साल की तरह बैन करते हैं, इस बार भी पटाखे लोगों ने चलाए हैं, जिसके लेकर पॉल्यूशन भारी मात्रा में बढ़ गया है और ये सांस लेने में भी काफी जो कठिनाइयां हैं वो लोगों को देखनी पड़ रही है। जी मयूरी,
मनोज, जिस तरह आप बता रहे हैं कि फैक्ट्रियां चल रही हैं, कई कंपनियां चल रही हैं, किसान रोक के बावजूद भी पराली जला रहे हैं और लगातार प्रदूषण का खतरा बढ़ रहा है, क्यों इस पर एक्शन नहीं लिया जा रहा है अभी तक?
अगर आपको बता दें तहसीलदार की तरफ से आज सख्त आदेश दिए गए हैं, जो किसान खेतों में पराली जलाते पकड़े जाते हैं उनके चालान भी मोटे रकम के किए जाते हैं। पर हालांकि सभी किसानों को भी इस बात को देखकर जागरूक होना होगा, क्योंकि ये ये किसान का नहीं, ये आम लोगों के लिए भी जनजीवन पर भी काफी प्रभाव डाल सकता है, क्योंकि लगातार पॉल्यूशन कल कल कम था, आज फरीदाबाद में ज्यादा है। लगातार जो पॉल्यूशन की मात्रा है वो बढ़ती जा रही है, जिसको लेकर जो मरीजों की अगर संख्या की बात करी जाए तो उसमें भी इजाफा कहीं ना कहीं देखा जा रहा है, जिससे कि आम लोग भी आ, अभी हम खड़े हैं प्रेजेंट में, आंखों में भी जलन सी हो रही है, ऐसे ही आम लोगों को भी काफी जो परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जी
मनोज, जिस तरह आप बता रहे हैं कि लगातार बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, प्रदूषण को लेकर सांस लेने में दिक्कत हो रही है और अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ रही है, तो किस तरह की व्यवस्था अस्पतालों में की गई है मरीजों की संख्या को बढ़ते हुए देखते हुए?
हमारी डॉक्टर जो बच्चे के जो डॉक्टर हैं बीके अस्पताल में, उनसे हमारी बातचीत हुई है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि पहले के मुताबिक अगर बात की जाए तो चालीस परसेंट जो बच्चे में बढ़ोतरी देखी जा रही है, सांस की दिक्कतें बच्चों को हो रही है, जुकाम की दिक्कतें बच्चों को हो रही है, कहीं ना कहीं जो पॉल्यूशन की जो मात्रा है वो बढ़ रही है। उसको लेकर डॉक्टरों ने सख्त बताया कि घर में रहें, अगर घर से अर्जेंट काम है तो ही बाहर निकलें। जो जो बच्चे स्कूल जा रहे हों और उन्हें दिक्कत है सांस लेने में या दमे में कोई दिक्कत है, उस बच्चे को स्कूल ना भेजें, उन्हें घर पे ही उनका इलाज करें, जिससे कि वो बच पाएंगे। जी।
जी धन्यवाद मनोज तमाम जानकारियों के लिए।
फरीदाबाद में लगातार प्रदूषण का खतरा बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से अब लोगों को सांस लेने में दिक्कत होने लगी है। लगातार अस्पतालों में मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है, बच्चे बीमार हो रहे हैं, बड़ी संख्या में अस्पतालों में बच्चे भर्ती कराए जा रहे हैं। ए क्यू आई लेवल खतरे के निशान को पार कर गया है। बता दें, जहरीली हवा की वजह से कई प्रकार की बीमारियों का खतरा लगातार पैदा हो रहा है। एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करें तो आज फरीदाबाद में ए क्यू आई लेवल पाँच सौ पचास पार हो गया है। गाजियाबाद से हमारे संवाददाता प्रवीण हमसे जुड़ेंगे। प्रवीण, लगातार प्रदूषण का खतरा बढ़ता जा रहा है, क्या वजह है अचानक से प्रदूषण का इस तरह बढ़ना?
देखिए, मैं भी आपको बता दूं, साफ तौर पे पराली जलाई जाती है, खासतौर पे वो सबसे बड़ा मुख्य कारण माना जाता है दिल्ली एन सी आर का। लगातार जिस तरह से जहरीली हवा जो हो रही है दिल्ली एन सी आर और गाजियाबाद के अंदर में, तो कहीं ना कहीं लोगों को बीमार खासा बीमार कर रही है। इसमें बच्चे भी अछूते नहीं है, बच्चों को भी बीमार हो रहे हैं। तो लगातार वो अस्पताल में बच्चे पहुंचे जिनको सांस को लेकर और जो आंखों में जलन होना, इस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ा है बढ़ते प्रदूषण के कारण। अगर सुबह की बात करें तो सुबह बच्चे जो स्कूल के लिए निकल रहे हैं खासतौर पे, तो उनको खासा परेशानी हो रही है, उनको मास्क का प्रयोग करना पड़ रहा है और साफ तौर पे उनकी जो आंखों में जलन हो रही है। तो कहीं ना कहीं आज जो एक गाजियाबाद में मीटिंग रखी जा रही है जिला प्रशासन के द्वारा, डी एम भी मौजूद है वहां पर, तो कहीं ना कहीं जो आज मीटिंग होगी उस मीटिंग के अंदर में एक खास निर्णय निकलकर सामने आ सकता है, जहां पर बच्चों को, जो छोटी कक्षा के बच्चे हैं उनको छुट्टी दे दी जाए और हो सकता है उनको घर से ही ऑनलाइन पढ़ाई की बात कही जाए। तो कहीं ना कहीं जो गुणवत्ता है, जो हवा की गुणवत्ता है, उसको देखते हुए कहीं ना कहीं लोगों को खासा परेशानी का सामना झेलना पड़ रहा है गाजियाबाद में। जी मयूरी,
प्रवीण, जिस तरह से पराली जलाई जा रही है, रोक के बावजूद भी कई फैक्ट्रियां चल रही हैं, कई वजह है जो लगातार प्रदूषण बढ़ रहा है, इस पर कब एक्शन लिया जाएगा, इस पर रोक के लिए क्या कुछ कार्रवाई की जाएगी?
देखिए, जिला प्रशासन के स्तर पे लगातार उन लोगों को हिदायत हिदायत भी दी जा रही है खासतौर पे, और उन्हें ये चीज समझाया भी जा रहा है कि अगर आप ज्यादा पोल्यूशन फैला रहे हैं या आपकी कंपनी के द्वारा या जिस तरह से फैक्ट्री है तो वहां पर अगर ज्यादा पोल्यूशन फैल रहा है तो वो एक मुख्य कारण भी प्रदूषण का बन रहा है, तो उनको एक हिदायत भी दी जा रही है। अगर वो लोग मान रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो उनके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा रहा है। अगर बात करें दिल्ली की, तो दिल्ली में जिस तरह से केजरीवाल सरकार ने अभी पांच हजार रुपए मजदूरों को देने की बात कही है और जो कंस्ट्रक्शन के जो काम चल रहे थे उन पर पूर्णतः रोक लगा दी गई है अगले आदेश तक। आप बात करी जाए, हो सकता है कि अब कुछ दिनों के बाद में देखने को मिल सकता है कि ऑड इवन जो चल रहा था दिल्ली के अंदर में, वो प्रक्रिया फिर से लागू कर दी जाएगी, क्योंकि जिस तरह से जो हवा की गुणवत्ता है उसको देखते हुए खासतौर पे लोगों को खासा परेशानी हो रही है। जो अस्थमा के पेशेंट हैं, जो लोग सांस के मरीज हैं, उन लोगों को खासा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और खासतौर पे जो लोग सुबह जॉगिंग के लिए निकलते हैं, पार्क में निकलते हैं, तो उनको भी खासा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जिस तरह से जो हवा का एक्टिव लेवल है वो खासतौर पे बढ़ता हुआ दिख रहा है।
जी
क्योंकि गाजियाबाद में ही सुबह की बात की जाए तो चार सौ प्लस के तकरीबन यहाँ पर एक्टिव लेवल को नापा गया है। तो कहीं ना कहीं जो गुणवत्ता है, खासतौर पर साहिबाबाद इंडस्ट्रियल एरिया है, वो गाजियाबाद से सटा हुआ दिल्ली एन सी आर का एरिया है, उसके बाद आनंद विहार रेलवे स्टेशन है, तो वहां से भी ट्रेनों का आवागमन रहता है।
जी
जिस तरह से वहाँ के जो इंडस्ट्रियल एरिया है वहां पर भी जो हवा का एक एक्टिव लेवल है वो काफी गंदा नापा गया है। जिस तरह से रेड रेड जो अलर्ट है वो पाँच सौ के पार जब जाता है उसके बाद रेड अलर्ट पे आ जाता है। अभी फिलहाल में येलो अलर्ट में दिख रहा है, लेकिन जो गुणवत्ता देखी जा रही है हवा की इस समय पर जो काफी खराब मानी जा रही है इस समय पर लोगों के स्वास्थ्य के लिए, और खासतौर पे जो अस्पताल है उनको भी सचेत कर दिया गया है कि अगर इस तरह के कोई पेशेंट या मरीज आते हैं तो उनको खासतौर पे उनका ट्रीटमेंट किया जाए। जी।
जी धन्यवाद प्रवीण तमाम जानकारियों के लिए। आज राजधानी लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में अपना दल एस का राष्ट्रीय अधिवेशन होगा। इस राष्ट्रीय अधिवेशन में केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल शामिल होंगी। जानकारी मिली है कि अधिवेशन के दौरान राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होगा। प्रदेश भर से पार्टी के कार्यकर्ता, पदाधिकारी इस अधिवेशन में शामिल होंगे। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता विवांशु हमसे जुड़ेंगे। विवांशु, अपना दल एस का आज अधिवेशन होगा जिसमें नया राष्ट्रीय अध्यक्ष चुना जाएगा।
जी मयूरी, आपको बता दें कि अपना दल के का आज राष्ट्रीय अधिवेशन है और बात की जाए, माफ करिएगा, अपना दल एस का आज राष्ट्रीय अधिवेशन है और बात की जाए तो इस अधिवेशन के अंदर में आज प्रदेश भर से जो कार्यकर्ता हैं, पदाधिकारी हैं, वो इसमें शिरकत करने के लिए पहुंचे।
जी
मैं कैमरे आपको दिखाऊंगा कि यहाँ प्रदेश भर से कार्यकर्ता आज राष्ट्रीय अध्यक्ष का इसमें चुनाव होगा और लोकतांत्रिक ढंग से पूरे राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होगा।
जी
और देखने वाली बात ये होगी कि किसे राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा रहा है। अगर बात की जाए तो बीते दिनों आपने देखा कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुआ, उसमें भी अपना दल एस एक अच्छा मार्जिन के साथ सीटें निकाली और साथ ही साथ अपना कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश के अंदर में एक अपनी अस्तित्व दिखाते हुए नजर आई।
जी
अगर बात की जाए तो आप देख सकते हैं कार्यकर्ताओं के अंदर भारी जोश देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ यहाँ कई पदाधिकारी आए हैं जो, और साथ ही आपको बताएं कि आज के इस अधिवेशन में जो फिलहाल की राष्ट्रीय अध्यक्षा है अनुप्रिया पटेल, साथ ही साथ केंद्र में मंत्री है, वो भी आएंगी।
जी जी
और साथ ही अगर बात की जाए तो minister of state Ashish Patel भी यहाँ आएंगे। साथ ही पार्टी के सभी बड़े पदाधिकारी आज यहाँ मौजूद रहेंगे। उनकी मौजूदगी में नए अध्यक्ष का चुनाव होगा। साथ ही साथ पार्टी अगर देखा जाए तो जो विधानसभा चुनाव के बाद जो सभी पद थे, जो लगभग पद थे, उससे सभी पदों को भंग किया गया था और नए सिरे से पार्टी की जो गठन की प्रक्रिया है वो होगी।
जी
और साथ ही आपको बताएं कि साल के अंत या नए साल के शुरुआत में निकाय चुनाव होना है, उसको भी लेकर आज जो पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्षा हैं अनु, अनुप्रिया पटेल, उनके द्वारा कार्यकर्ताओं को जो दूर दराज से आप तस्वीरों में देखिए कि उत्तर प्रदेश के अलग अलग जनपदों से कार्यकर्ता पूरे जोश और उत्साह के साथ इस अधिवेशन में सम्मिलित होने के लिए आए हैं। साथ ही साथ जो लोकतांत्रिक ढंग से नए अध्यक्ष पद की प्रक्रिया होनी है उसमें शिरकत करने के लिए यहाँ पदाधिकारी आए हैं, उनसे भी बात करेंगे और जानेंगे कि कितने उत्सुकता है और क्या कहना है आज के अधिवेशन पे।
जी
सबसे पहले आप अपना नाम बताएं और हम ये बताएं, हम सबसे पहले महिलाओं से बात करेंगे क्योंकि एक आमतौर पे देखा जाता है कि राजनीतिक दलों के अंदर में महिलाओं का अस्तित्व बहुत कम है, मगर अपना दल से ये चीज सीखने वाली बात होगी कि एक महिला जो राष्ट्रीय अध्यक्षता का जिम्मा संभाल रही है, साथ ही साथ वो सत्ता के शीर्ष पे भी है और कहीं ना कहीं उनके अथक मेहनत और प्रयास से आज पार्टी नेशनल पार्टी बनने के रेस में भी है। सबसे पहले आप अपना नाम बताएं और हमें ये बताएं कि कितनी उत्सुकता है, अध्यक्ष पद का चुनाव होना है आज, साथ ही साथ राष्ट्रीय अधिवेशन है।
मेरा नाम मैं कार्यवाहक प्रदेश बहुत ज़्यादा उत्साह है। हम लोग कार्यकर्ता सभी पदाधिकारी यहाँ मौजूद हैं। हमारी दीदी की पार्टी में जितना महिलाओं को सम्मान मिलता है और कहीं मैंने आज तक नहीं देखा। इसलिए हम सब महिलाएं और जितनी भी पदाधिकारी हैं बहुत ज़्यादा उत्सुक हैं इस बात के लिए।
अगर बात की जाए तो आम तौर देखा जाता है कि खासकर उत्तर प्रदेश में महिलाओं की राजनीति में भागीदारी बहुत कम है और ये सीखने वाली बात होगी कि अपना दल की आपकी जो एस की राष्ट्रीय अध्यक्षा है वो महिला है और महिलाओं की समस्याओं पर लगातार बात करती है, कितनी मजबूती मिलती है?
बहुत ज़्यादा मजबूती मिलती है और बहुत ज़्यादा सम्मान है। अपना दल एस में महिलाओं को हमारी दीदी हमारी दीदी बहुत ज़्यादा सम्मान देती है, इसीलिए शायद हम लोग यहाँ हैं।
और हमारे यहाँ बहुत अच्छी संख्या में महिला पदाधिकारी हैं, उनको पद, पद भी अच्छे दिए जाते हैं, उनको मंच पे भी सम्मान दिया जाता है, बोलने का अधिकार भी दिया जाता है, अपनी बात रखने का भी अधिकार दिया जाता है। हमारी दीदी पूरी तरह से हम लोगों की इंस्पिरेशन है और हम लोग उनके साथ मजबूती से खड़े हैं।
जी बिल्कुल, आप अपना नाम बताएं और कहाँ से आए हैं?
मेरा नाम पुष्कर चौधरी है, संत कबीर नगर जिले से आए हुए हैं और आज हम लोगों का ये राष्ट्रीय अधिवेशन है।
जी, अगर बात की जाए तो कितनी उत्सुकता है राष्ट्रीय अधिवेशन को लेकर?
बहुत ज़्यादा है, पूरे प्रदेश से लोग आए हुए हैं और हर जनपद से लोग बहुत ज़्यादा हैं।
अगर बात की जाए तो आज नए राष्ट्रीय अध्यक्ष या अध्यक्षता का चुनाव होगा, कौन होगा? अभी वो लोकतांत्रिक ढंग से होगा, पार्टी के भीतर की बात है, कितनी उत्सुकता है और किन किन नामों पे बात हो सकती है?
देखिए, हमारा हमारे जो पार्टी के सदस्य हैं उनका सबका सबके दिल में, सबके मन में,
सबके मन में और तन मन धन से सभी लोग पार्टी के प्रति समर्पित हैं और मैडम पटेल अनुप्रिया मैडम के दिशा निर्देश, लक्ष्य और भविष्य में क्या उनकी योजनाएं हैं, उसी को रिन्यूअल और उसी के बूस्ट करने के लिए कार्यकर्ताओं को यह अधिवेशन रखा गया है और हम अक्षरशः उनके जो भी दिशा निर्देश होंगे उसके अनुपालन के लिए हम आए हैं और संगठन को मजबूत करने के लिए यह अधिवेशन का प्रावधान है।
जी बिल्कुल, तो आपने सुना कि हमारे साथ अपना दल एस के पदाधिकारी थे जिनका साफ तौर से कहना है कि पार्टी को मजबूत करने के लिए और कहीं ना कहीं जो अपना दल एस परिवार है उसको एक साथ बैठकर और एकजुटता के लिए और आगामी चुनाव की तैयारियों के लिए अधिवेशन किया जाता है।
जी।
कुछ और लोगों से बात करेंगे, आपने अपना नाम बताया और कहाँ से आए?
मेरा नाम राजपाल जी है और मैं बुलंदशहर से आया हूँ और हमारे साथ में कुमार पाल जी हैं और बड़ी संख्या में बुलंदशहर से लोग हैं। आए इसलिए है कि जो समाज के दबे कुचले पिछड़े शोषित वंचित लोग हैं, जिनकी कोई बात कहने वाला नहीं है, उन लोगों की बात को अनुप्रिया पटेल जी ने सड़क से लेकर संसद तक उठाया है, उन लोगों को राजनीतिक हिस्सेदारी देने का कार्य किया है। आज ये जो भीड़ आपको यहाँ दिखाई दे रही है, ये वो भीड़ है, ये किसी के बुलावे पर नहीं आई है, ये अपने आप स्वयं चल करके अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव करने के लोग
अगर बात की जाए तो कितने लोगों की आने की आशंका है? पार्टी के पदाधिकारियों के अलावा कार्यकर्ता भी जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ भारी संख्या में आए हैं, बसों से आए हैं, अपने व्यवस्थाओं से आए हैं।
लाखों की संख्या में आज यहाँ लोग आ रहे हैं। पूरे प्रदेश से जो है लोग यहाँ कार्यक्रम में उपस्थित हैं।
जी बिल्कुल, तो आपने सुना कि अपना दल एस के पदाधिकारी के द्वारा कहा गया कि लाखों की संख्या में लोग आएंगे और अभी आपने सुना कि इस बैठक से साफ तौर से कहीं ना कहीं जो नए राष्ट्राध्यक्ष का चुनाव होगा वो लोकतांत्रिक ढंग से होगा।
जी।
साथ ही साथ कहीं ना कहीं देखा जाए तो अपना दल एस एक वोट परसेंटेज को क्रॉस करते हुए राष्ट्रीय पार्टी बनने की तरफ अग्रसर है। देखने वाली बात यह होगी कि जो निकाय चुनाव होगा उसमें क्या इम्पैक्ट देगी अपना दल एस।
जी। जी।
जी
विवांशु, जैसे आपने कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होगा, तो क्या लग रहा है रेस में कौन आगे चल रहा है, किसके नाम पर मुहर लग सकती है?
जी बिल्कुल, आपको बता दें कि ये पार्टी के भीतर की बात है और अगर बात करें तो लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक ढंग से जो पार्टी की कोर कमेटी होगी उसकी बैठक होगी, उसमें नामों पे नामों की चर्चा होगी, नामों के चर्चाओं के बाद उस पर प्रस्ताव होगा, प्रस्ताव जिसके समर्थन में ज्यादा रहेंगे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष का जिम्मा संभालेगा। अभी अगर बात की जाए तो अभी अधिवेशन शुरू होने वाला है और माना ये जा रहा है कि अधिवेशन की समाप्ति तक नए राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हो जाएगा। वहीं अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं देखें तो अपना दल एस लगातार अगर बात करें लोकसभा चुनाव में और साथ ही साथ विधानसभा चुनाव में बेहतर प्रदर्शन करने के बाद अब साल के अंत या नए साल की शुरुआत में निकाय चुनाव होना है, तो देखने वाली बात ये होगी कि जहां ये राजनीतिक दल इम्पैक्ट डालती है वहां कितना इस बार आउटकम लेकर आती है। जी मयूरी।
जी धन्यवाद भुवंशु तमाम जानकारियों के लिए। अब तक के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख।